नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का फिर से आज के इस नए यूज़फुल वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में आज 12.5 का एक न्यू अपडेट आ चुका है। इस न्यू अपडेट में क्या कुछ बदलाव किया गया है पोषण ट्रैकर ऐप में, इसके बारे में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो अपडेट आया हुआ है वो बीस नौ बीस मार्च 2022 को अपडेट आया हुआ है और आज है 21 मार्च। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा लेट हो चुका है। जैसे कि हम सुबह में वीडियो जब अपलोड किए थे तो उस समय ये अपडेट नहीं आया हुआ था, ये अपडेट आया है दोपहर के बाद। तो चलिए जानते हैं किस प्रकार का इसमें बदलाव किया गया है। देखिए यहाँ पे एरो पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पे चार नए अपडेट देखने को मिलेंगे। चारों नए अपडेट क्या-क्या है इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो में आप लोग बने रहिए, वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को हमारी आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि पहला जो अपडेट है वो daily tracker offline issues resolve. जैसे कि आप लोग दैनिक ट्रैकिंग में अपना हाजिरी सेविका बनाती है तो वो ऑफलाइन मोड में जब सेविका हाजिरी बनाती थी तो उसमें आ, कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, जैसे कि आ, जो हाजिरी है वो सबमिट नहीं हो पा रहा था, तो उसको यहाँ पे रिसॉल्व कर दिया गया है, यानी कि ठीक कर दिया गया है। दूसरा जो ऑप्शन है vaccination guideline has been placed to vaccination screen. जैसे कि आप लोग देखते होंगे कि किसी भी लाभार्थी के कैटेगरी के आ, नीचे में जो वैक्सीनेशन गाइडलाइंस दिया गया था उसको वहां से हटाकर जो वैक्सीनेशन आप टीकाकरण की एंट्री जहां पे करते हैं उसको यहां पे शिफ्ट कर दिया गया है। तीसरा है mobile OTP verification issues resolve. जैसे कि मोबाइल पे ओटीपी भेजते समय काफ़ी दिक्कतें आ रही थी, ओटीपी जो है कि लाभार्थी के मोबाइल पे नहीं जा रहा था, तो उसको यहाँ पे रिसॉल्व कर दिया गया है। और चौथा है माइनर बग फिक्सेस। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो बग होता है उसको यहाँ पे ठीक किया गया है। तो चलिए चलते हैं पोषण ट्रैकर ऐप के स्क्रीन पे और वहाँ पे देखते हैं कि क्या-क्या इसमें और भी चेंजिंग किया गया है। सबसे पहले आप लोग क्या कर लेना है, यहाँ से आपको पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से इस पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करके अपने होम स्क्रीन पे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे बड़ा बदलाव आप लोग को यहीं पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम जो चलाया जा रहा था उसका लोगो यहाँ से हटा दिया गया है। जैसे कि इस कैटेगरी में जो नॉन बेनिफिशरी वाले बच्चे हैं जिनका स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम के तहत हाइट और वेट डाला जाना था, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रकार से जो लोगो है वो यहाँ से हटा दिया गया है। और आप सभी को याद होगा जब जनवरी माह में भी जो स्वस्थ बालक बालिका स्पर्धा कार्यक्रम चलाया जाना था तो उसमें भी इस प्रकार के अपडेट आए थे कि जो स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम है उसको स्थगित कर दिया गया है। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको यहाँ से हटा दिया गया है, लेकिन अभी इसको हम नहीं कह सकते हैं कि जो स्वस्थ बालक बालिका कार्यक्रम है उसको स्थगित कर दिया गया है। अगर कोई जानकारी मिलती है तो हम आपको अपने चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जो चार नए अपडेट आए हैं वो क्या-क्या हैं इसके बारे में चलिए हम पूरी डिटेल्स देख लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करेंगे और यहाँ पे पहला जो अपडेट है वो दैनिक ट्रैकिंग में बदलाव किया गया है। जैसे कि दैनिक ट्रैकिंग में आप लोग अपना जो ऑफलाइन मोड में ऑफलाइन मोड में हाजिरी बनाते थे तो उस समय काफ़ी परेशानी होती थी, ऑफलाइन मोड में हाजिरी आप लोगों का नहीं बन पा रहा था। तो अब इस अपडेट से आप लोग अपना हाजिरी जो है ऑफलाइन मोड में आसानी से बना सकते हैं। चलिए अब हम दूसरी अपडेट की ओर बढ़ते हैं। दूसरी अपडेट क्या है, जैसे कि किसी भी लाभार्थी के कैटेगरी के अंदर जो वैक्सीनेशन गाइडलाइंस दिया गया था कैटेगरी के अंदर से हटा दिया गया है। जैसे किसी भी लाभार्थी के कैटेगरी को हम लोग ओपन करेंगे और नीचे ही देखते थे कि जो वैक्स-, वैक्सीनेशन गाइडलाइंस है वो दिया गया था, लेकिन देख पा रहे होंगे कि वो वैक्सीनेशन गाइडलाइंस के डिटेल्स हटा दिया गया है। उसको हटा के देखिए आप कहाँ पे वो वैक्सीनेशन गाइडलाइंस डिटेल्स दिया गया है। जैसे किसी भी लाभार्थी के थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऐड वैक्सीनेशन डिटेल्स का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो टीकाकरण की सूची है उसमें इस वैक्सीनेशन गाइडलाइंस को ऐड कर दिया गया है। यानी कि वहाँ से हटा के जो टीकाकरण की सूची है वहीं पे इस वैक्सीनेशन गाइडलाइंस को यहाँ पे दे दिया गया है, जिससे कि आप लोग आसानी से यहाँ से देख के जो भी बच्चों का टीकाकरण है वो आप लोग यहाँ पे भर सकते हैं। चलिए अब हम तीसरी अपडेट की ओर बढ़ते हैं। तीसरी अपडेट क्या है, जैसे कि किसी भी लाभार्थी का जो मोबाइल वेरिफिकेशन है उसको हम लोग करते हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम आ रही थी कि your mobile number has been already saved, इस प्रकार के मैसेज देखने को मिल रहे थे। तो यहाँ पे हम किसी एक लाभार्थी का जो मोबाइल नंबर है उसको वेरिफिकेशन करेंगे। जैसे कि गर्भवती महिला का यहाँ पे लिस्ट ओपन हमने कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पे किसी एक लाभार्थी का जो मोबाइल वेरिफिकेशन है उसको यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे वेरीफाई का जो ऑप्शन है उस पर हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लाभार्थी का जो मोबाइल नंबर है इस पे हम आपको ओटीपी भेजना है, आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा। चलिए यहाँ पे हम सबमिट कर देते हैं। आप जैसे ही सबमिट करेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो लाभार्थी का मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक ओटीपी भेजा गया है जो चार अंकों का होगा। तो यहाँ पे आप लोग आसानी से अब यहाँ पे डाल सकते हैं। पहले यहाँ पे ऊपर में ही कुछ मैसेज देखने को मिल रहे थे, तो इस प्रकार के मैसेज अब यहाँ से हटा दिए गए हैं। अब आप लोग यहाँ से आसानी से लाभार्थी का मोबाइल नंबर वेरीफाई कर सकते हैं। ये जो मैसेज है थोड़ा लेट से भी जा रहा है, तो आपको यहाँ पे पाँच मिनट का टाइम दिया जाएगा। पाँच मिनट के अंदर आपको लाभार्थी के मोबाइल से ओटीपी निकाल के यहाँ पे आपको वेरीफाई कर लेना है। आप लोग यहाँ पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आप लोग का जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पे सॉल्व कर दिया गया है। चलिए अब हम बढ़ते हैं चौथे अपडेट की ओर। और जैसे कि चौथे अपडेट में बताया जा रहा है कि जो माइनर बग फिक्सेस है उसको यहाँ पे ठीक कर दिया गया है, लेकिन जो होम विजिट शेड्यूल वाला डाटा है इसको यहाँ पे ठीक नहीं किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी लाभार्थी का जो होम विजिट शेड्यूल है उसको हम लोग यहाँ पे क्लिक कर करते हैं तो यहाँ पे ये क्लिक ही नहीं हो रहा है, ना ही ये ओपन हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे हम कई बार टच कर रहे हैं लेकिन जो लाभार्थी का आ, डेटा है उसको भरने के लिए क्लिक कर रहे हैं तो ये ओपन ही नहीं हो रहा है। लेट वाले ऑप्शन में भी इसी प्रकार से है, यानी किसी भी होम विजिट शेड्यूल में आप लोग लाभार्थी का जो डाटा है उसको भरने जाएंगे तो वो ओपन ही नहीं होगा। कहने का मतलब है कि जो माइनर बग फिक्सेस है वो अभी पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई है। और जैसे कि जो भी लाभार्थियों का हम लोग टीएचआर वितरण करते हैं तो टीएचआर वितरण जिन लाभार्थियों का आधार वेरीफाई हुआ रहेगा उनका ही होगा, और जिनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ है उनका आप लोग टीएचआर नहीं कर पाएंगे। चलिए यहाँ पे हम आपको करके दिखा देते हैं। जैसे कि किसी एक लाभार्थी का जिनका आधार वेरीफाई किया गया है उसके आगे थ्री थ्री डॉट दिया गया है, इस पर हमको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद add growth and nutrition details पे क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप वाले पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टेक होम राशन वाले पे सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको दिनों की संख्या डाल देनी है। और उसके बाद यहाँ पे आप किस प्रकार की सेवा प्राप्त कर रहे हैं उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक बनाया गया, यानी कि आपका जो आधार वेरीफाई रहेगा तभी आप लोग टीएचआर कर पाएंगे। और आधार वेरीफाई करने में भी थोड़ी सी जो प्रॉब्लम है प्रोसेसिंग वाली, वो भी अभी पूरी तरीके से ठीक नहीं हुई है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो 12.5 का नया अपडेट आया हुआ है उसमें इतना ही अपडेट है और कोई इसमें ज़्यादा अपडेट नहीं है। उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो भी कर लीजिएगा और अन्य आंगनबाड़ी बहनों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।